नोएडा में कोरोना को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। 19 नए केस आए हैं। स्वास्थ्य विभाग ने जारी किया है हेल्पलाइन नंबर। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताते हैं विस्तार से। नमस्कार, मैं हूं खुशबू वर्मा, आप देख रहे हैं NAZAR TODAY. नोएडा में कोरोना को लेकर फिर से अलर्ट बढ़ा दी गई है। जिले में कोरोना के नए मामले सामने आए हैं। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सुनील कुमार शर्मा ने स्वास्थ्य केंद्रों और अस्पतालों को सतर्क रहने का निर्देश दिया है। वहीं आमजन से कोविड प्रोटोकॉल का पालन करने की अपील की है। सीएमओ ने बताया कि जिलों में 19 मामले कोविड के दर्ज हुए हैं। हालांकि इनमें कोई भी मरीज अस्पताल में भर्ती नहीं है। सभी को होम आइसोलेशन में दिया गया है। सभी पर नज़र रखी जा रही है। उन्होंने बताया कि सभी मरीजों ने जांच निजी लैब में कराया है। इन सब के जांच सैंपल जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए लखनऊ भेजे गए हैं, जिसमें यह पता चलेगा कि कोविड का कौन सा वेरिएंट है। जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे गए सैंपल डॉक्टर शर्मा ने बताया कि कोविड को लेकर स्वास्थ्य विभाग की तैयारियां पहले से है। नए मामले आने पर फिर से सभी स्वास्थ्य केंद्रों पर चिकित्सकों को सतर्क दिया गया है। सैंपलिंग और कॉन्टैक्ट्स सेटिंग्स बढ़ा दी गई है। निजी लैब को निर्देश दिया गया है कि वो कोरोना का प्रोटोकॉल पॉजिटिव मामले में आने पर उसका सैंपल स्वास्थ्य विभाग को उपलब्ध कराएं ताकि उसकी जीनोम सीक्वेंसिंग कराया जा सके। सभी सामुदायिक और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र प्रभारियों को निर्देश दिया गया है कि ओपीडी में आने वाले सीवियर एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, सारी और इन्फ्लुएंजा लाइन इलेशंस के लक्षण वाले रोगियों की जांच कराई जाए, उनकी अच्छे से काउंसलिंग कर जरूरी सावधानी के तौर पे ब्लॉक स्तर पे आरआरटी यानी कि रैपिड रिस्पांस टीम सक्रिय कर दी गई है। उप जिला सर्वेलांस अधिकारी एवं digital public health expert doctor Amit Kumar ने बताया कि कोविड को लेकर सर्वेलांस टीम को मजबूत किया जा रहा है। सेटिंग सेटिंग्स बढ़ाए जा रहे हैं। ट्रांसमीटर्स उपचार की व्यवस्था मजबूत की जा रही है। स्वास्थ्य केंद्रों पर हेल्प डेस्क बनाया जा रहा है। उन्होंने कहा, लक्षण नजर आने पर घबराएं नहीं, जांच कराएं। जरूरी होने पर हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है one eight double zero four one nine two double one. असुविधा ना हो, मैं आपको दोबारा रिपीट करना चाहूँगी, one eight double zero four one nine two double one पे कॉल करें, इलाज कराया जाए। इस नंबर पे आप सारी जानकारी ले सकते हैं। जीनोम सीक्वेंसिंग डॉक्टर अमित ने बताया कि इस टेस्ट से यह पता लगाया जाता है कि लोग वायरस के किस वेरिएंट के कारण संक्रमित हो रहे हैं। इससे वायरस के संबंधित सभी जानकारी, इसके वेरिएंट और सब वेरिएंट और प्रकृति का पता लगाया जाता है। कैसे होती है जांच? मनुष्य की कोशिकाओं के अंदर अनुवांशिक पदार्थ होता है, जिसे डीएनए और आरएनए कहते हैं। इसे जीनोम भी कहते हैं। इसी तरह वायरस का भी एक डीएनए होता है। जीनोम सीक्वेंसिंग में डीएनए आरएनए के अंदर मौजूद न्यूक्लियोटाइड के लयबद्ध क्रम का पता। जिस तरह से कोविड के बढ़ने की सूचना मिल रही है, हम आपसे यही अपील करते हैं कि सावधान रहें, सतर्क रहें और बार-बार हाथ धोते रहें, यानी कि कोविड के प्रोटोकॉल का पालन करते रहें। ऐसे ही न्यूज़ को देखने के लिए देखते रहें नज़र टुडे। बहुत बहुत धन्यवाद।